हेलो, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल में। अभी फ्रेंड गणपति बप्पा के दिन आने वाले हैं, यानी सबके घर पे गणपति बप्पा आने वाले हैं। तो आज हम उन्हीं की फेवरेट स्वीट डिश बना करके तैयार करेंगे, यानी आज हम बनाएँगे मोदक, वो भी नए इंग्रेडिएंट्स के साथ एकदम यूनिक तरीके से। तो फिर चलिए बनाना करते हैं शुरू। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है 250 ग्राम चने की दाल, यानी ये जो चने भुने हुए आते हैं उसी के ही ये दाल आती है, मार्केट में इजीली मिल जाती है और इसमें नमक भी नहीं होता। और इसके साथ ही इसको खोलकर मैं डाल दूँगी एक बाउल में और इसको बीन लेंगे। ये देख रहे हैं आप, इस तरह के जो छिलके के दाने हैं वो आप साइड में निकाल लीजिए। आप देख पा रहे होंगे मैं इसी तरह से इसको बीन कर दानों को, जो काले दाने हैं उनको निकाल लूँगी। ये देखिए, कभी-कभी इसमें दो चार दाने इस तरह के निकल जाते हैं तो हमें वो निकाल करके कर लेना है अलग। ये देखिए, और फिर क्या करेंगे, लेंगे हम एक जार और सारी दाल को जार में कर लेंगे शिफ्ट और इसको बारीक पाउडर जैसा पीस करके कर लेंगे रेडी। इजीली पीस जाएगी, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट ही लगेंगे आपको इसे पीसने में। ये देखिए, एकदम बेसन के जैसा आपको पीस करके तैयार करना है। अंगूठे और उंगलियों के बीच में आप डाल करके देख लीजिए, मसल करके ये एकदम बारीक पाउडर जैसा होना चाहिए। अभी ले लेंगे एक कटोरा, उसके ऊपर रखेंगे चलनी और जो हमने चने की दाल डाली है, पीसी है, उसको डाल देंगे और इसको छान लेंगे। इसको बहुत ज़रूरी है छानना, इस तरह से ज़रूर आप छानिए, बिना छाने इसको नहीं बनाइए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है मिक्सर में भी चने, ये देखिए आप देख पा रहे होंगे इस तरह से थोड़े-थोड़े टुकड़े रह जाते हैं, इसलिए मैंने बोला कि छान करके ही आप इसको इस्तेमाल करिए। इसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें दो चम्मच देसी घी। ये देखिए, अगर आपके पास मेल्टेड घी है तो आप क्या करिए, दो घंटे आप फ्रिज में रख दीजिए, आपको इस तरह का घी मिल जाएगा। और सब डाल देंगे हम इसमें और इसको अच्छे से मिला लेंगे। दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिला लेना है। बिल्कुल जैसे आप मौन बनाते हैं ना, जैसे मठरी बनाते हैं आप, उसके लिए गुजिया बनाते हैं, सेम उसी तरह से हमें इसे मिला करके तैयार कर लेना है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें तीन से चार चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर और इसके बाद ही मैं इसमें डाल रही हूँ चार ही चम्मच मिल्क पाउडर। इससे क्या होगा, मावा का ये जो टेस्ट है वो देगा इसमें। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें पिस्ता ढेर सारे बारीक कटे हुए। आप इसमें बादाम डाल लीजिए, काजू डाल दीजिए, आप जो ड्राई फ्रूट चाहते हैं आप उसमें पसंद करते हैं वो डाल दीजिए। और एक कटोरी में इसमें डाल रही हूँ शक्कर पिसी हुई और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ दो इलायची का पाउडर और उसको भी अच्छे से मिला लेंगे। और अभी क्या करेंगे, हम लेंगे ठंडा दूध और थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए हम आटे को गूंथ लेंगे। जैसे आप चपाती का आटा गूंथते हैं ना, सेम उसी तरह से आपको गूंथ करके तैयार करना है। थोड़ा-थोड़ा आप दूध डालिए और थोड़ा इस तरह से बनाते हुए एक डो जैसा तैयार कर लीजिए। लगभग एक कप आपका इसमें दूध लग जाएगा। हम इसको बिना गैस जलाए ही हम मोदक बना रहे हैं।
ये देखिए, और आप कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि हमने बिना गैस बिना गैस जलाए हुए मोदक बनाए हैं। आप देखिएगा आगे वीडियो में बिना स्किप करें। और हाथ धो करके मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा डो किस तरह का होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए। और ये मेरे पास है मोदक का स्टैंड, आपके पास जो भी है स्टैंड आप उसमें बना सकते हो। और इसको खोल करके हम कर लेंगे अच्छे से घी से ग्रीस। ये देखिए, इस तरह से हमें अच्छे से ग्रीस कर लेना है। अगर आपने इस तरह से मोदक बनाए हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर जा कर के बताइए कि आपने किस तरह से बनाए हैं। और अगर आपने नहीं बनाए हैं तो इस बार मेरे तरीके से इन मोदकों को बना करके खाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा ये रेसिपी कैसी लगी। और क्या करेंगे, इस तरह से डो लेंगे और हम तीनों जो खांचे हैं मोदक के खाने हैं, यानी उनको अच्छे से भर लेंगे। आप चाहें तो इसको बंद करके नीचे से भी भर के बना सकते हैं, लेकिन मैं इजी तरीका बता रही हूँ आपको। इस तरह से आप मोदक बनाइए। ये देखिए, अच्छे से आप इसको भर लीजिए, क्योंकि जो एक्स्ट्रा होगा ना डो वो बाद में निकल जाएगा। ये मैं आपको अभी दिखाऊंगी। आप इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखिए और सेम इसी तरह से बनाइए। जो भी मैं इंग्रेडिएंट्स डाल रही हूँ ना, सेम वही डालिए, बिना आप स्किप बिल्कुल मत कीजिए, तो आपके मोदक क्या बिल्कुल एकदम अच्छे बनेंगे। ये देखिए, अभी क्या करेंगे, एक्स्ट्रा जो बैटर है वो उसको निकाल देंगे, इस तरह से अच्छे से दबा देंगे। ये देखिए, जो भी है आप अच्छे से एक्स्ट्रा निकाल दीजिए इसका बैटर। बहुत ही इजीली बन जाता है, बिना गैस चलाए हम बना रहे हैं इसको। जैसा आप बेसन के मोटे बेसन के लड्डू बनाते हैं, सेम इसका टेस्ट वैसा ही आएगा। और आप गणपति बप्पा का इस तरह से बना करके भोग लगाइए, गणपति बप्पा भी खुश हो जाएंगे और उनके भक्त भी खुश हो जाएंगे। और ये लीजिए, वाह, हमारा मोदक बन करके हो गया है रेडी। ये देखिए, मैं ऐसे ही मोदक बना करके कर लेती हूँ तैयार और एक प्लेट में आपको लगा करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए, मैंने सारे मोदक बना करके कर लिए हैं तैयार। 250 ग्राम हमने दाल ली थी, उसमें से हमारे 10 से 11 मोदक बन करके हो गए हैं रेडी। तो फिर मिलकर के बोलिए गणपति बप्पा की जय। Thank you.